और इस तरह का एडिट करके आपका यूट्यूब चैनल का बैनर कुछ इस तरह का प्रोफेशनल दिखेगा। ओके तो है गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो गाइस इस वीडियो पर मैं आपको इस तरह का प्रोफेशनल YouTube banner edit करके दिखाने वाला हूं। एंड गाइस अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लेंगे तो आप भी इस तरह का प्रोफेशनल YouTube banner बनाना बहुत ही आसान तरीके से सीख जाएंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को एंड तक देख लेना, ठीक है। तो चलो फिर बिना किसी देरी के एडिटिंग को हम शुरू कर लेते हैं। ओके तो गाइस सबसे पहले तो आपको पिक्सल ऐप एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। अगर आपका मोबाइल में पिक्सल ऐप एप्लीकेशन नहीं है तो आप लोग इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको न्यू टेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इसको ऊपर से डिलीट कर देना है, ठीक है। और डिलीट करने के बाद इसके बाद आपको ऊपर थ्री डॉट आइकन पर क्लिक करके इमेज साइज पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको कस्टम आइकन पर क्लिक करके यूट्यूब चैनल बैनर पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा YouTube banner का साइज में बैकग्राउंड करेक्ट हो चुका है। इसके बाद आपको ऊपर प्लस आइकन पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देना है और इसके बाद एक बैकग्राउंड को ऐड कर देना है, जो कि मैंने आप लोगों के लिए पहले ही इसको एडिट करके रखा हुआ था। तो इसको आपको फुल स्क्रीन कर देना है, ठीक है। Then इसके बाद आपको ऊपर लेयर आइकन पे क्लिक करके इसको लॉक कर देना है, ठीक है, ताकि ये एडिटिंग करते समय इधर उधर ना जाए, ठीक है। एंड गाइस अगर आप इस बैकग्राउंड के कलर को चेंज करना चाहते हैं तो इसको आप पिक्सआर्ट में कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको पिक्सआर्ट में बैकग्राउंड को ऐड करके यहाँ पर आपको टूल आइकन पे क्लिक करके एडजस्ट आइकन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर यू का ऑप्शन मिलेगा, तो उस आइकन पे क्लिक करके यहाँ से आप बैकग्राउंड के कलर को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ओके तो पिक्सल लैब में आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको प्लस आइकन पे क्लिक करके यहाँ पर फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देना है, ठीक है। Then इसके बाद आपको अपने फोटो को ऐड कर देना है। तो ये वाला फोटो भी मैंने पहले से कटआउट करके रखा हुआ था पिक्सआर्ट में। अगर आपको पिक्सआर्ट में फोटो को कटआउट करना नहीं आता है तो आप लोग मेरे इस वाले वीडियो को देख सकते हैं। मैंने इस पर यानी कि इस वीडियो पर बताया हूँ कि आप अपने फ़ोटो को कैसे कटआउट कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। एंड वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा, ठीक है। ओके तो अपना फोटो जो है इसको अपने बैकग्राउंड के बीच में यहाँ पर ऐड करके यहाँ पर आपको सेटिंग आइकन पे क्लिक कर देना है। और सेटिंग आइकन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको शेडो आइकन देखने को मिलेगा, तो शेडो आइकन पे क्लिक करके इसको एनेबल कर देना है, ठीक है। तो हमारा फोटो पर इस तरह का शेडो क्रिएट हो जाएगा। Then इसके बाद ऊपर से आपको राइट क्लिक कर देना है और गाइस राइट क्लिक करने के बाद इसको भी लेयर आइकन पे क्लिक करके इसको लॉक कर देना है, इसको भी, ठीक है। ओके तो इसके बाद आपको फिर से प्लस आइकन पे क्लिक कर देना है और ऊपर प्लस आइकन पे क्लिक करने के बाद इस बार आपको टेक्स्ट आइकन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और टेक्स्ट आइकन पे क्लिक करके यहाँ पर आपको न्यू टेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो उस पर आपको डबल टैप कर देना है एंड इसको कट करके अपने यूट्यूब चैनल के नेम को लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं मेरा यूट्यूब चैनल के फर्स्ट नेम को लिख देता हूँ, ठीक है। और गाइस लिखने के बाद इसके बाद आपको फ़ॉन्ट को चेंज करना है। तो फ़ॉन्ट को चेंज करने के लिए आपको यहाँ पर आपको एक टूल देखने को मिलेगा जिसमें ए लिखा होगा, तो उस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो फ़ॉन्ट ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आपको फ़ॉन्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप किसी भी एक फ़ॉन्ट को सेलेक्ट कर देना। तो यहाँ से मैं एक फ़ॉन्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ।
एंड इसके बाद इसको अपने फोटो के थोड़ा सा बगल में ऐड कर देना है, ठीक है। Then इसके बाद कलर ऑप्शन पर क्लिक करके कलर को चेंज कर लेना है। तो कलर को मैं येलो रख देता हूँ, ठीक है। Then इसके बाद मैं लेयर आइकन पर क्लिक करके लेयर को ओपन कर लेता हूँ और इस लेयर को सिलेक्ट करके इसको मैं अपने फोटो के बैक साइड में कर लेता हूँ, यानी कि नीचे साइड में। तो ये हमारा टेक्स्ट अपने फोटो के बैक साइड में ऐड हो चुका है, ठीक है। और इसके बाद इसको भी लॉक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा नाम लॉक हो चुका है। इसके बाद आपको फिर से ऊपर प्लस आइकन पे क्लिक करके टेक्स्ट आइकन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको अपने सेकंड नेम को लिख देना है। जैसे कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ब्लॉगर। आपका जिस भी कैटेगरी का यूट्यूब चैनल है उसको आपको लिख देना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल गेमर, ब्लॉगर और राइडर जो भी है इसको लिख देना है, ठीक है। Then इसके बाद सेम इसी तरीके से इसका भी फॉन्ट को चेंज करके सेम अपने पहले वाले टेक्स्ट के साइज में इसको यहाँ पर ऐड कर देना है, ठीक है। एंड आप चाहे तो कलर को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कलर को चेंज नहीं करूँगा, मैं व्हाइट ही रख देता हूँ, ठीक है। Then इसके बाद लेयर आइकन पे क्लिक करके इसको अपने फोटो के नीचे साइड में कर देना, जिससे टेक्स्ट हमारा फोटो के बैक साइड में ऐड हो जाए, ठीक है। इसके बाद फिर से आपको ऊपर प्लस आइकन पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी कर देना और फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करके आपको अपने सोशल मीडिया के PNG को ऐड कर देना है। और PNG को ऐड करने के साथ आप चाहे तो अपने सोशल मीडिया के नेम को भी लिख सकते हैं। ओके, तो इसको मैं यहाँ से लॉक कर लेता हूँ, ठीक है। और लॉक करने के बाद फिर से आपको ऊपर प्लस आइकन पे क्लिक करके टेक्स्ट आइकन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको डबल टैप करके यहाँ पर आपको इसको कट कर देना है और यहाँ पर आपको लिख देना है डेली वीडियो, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पर एडिट कर देता हूँ। Then इसके बाद फॉन्ट आइकन पे क्लिक करके फॉन्ट को मैं चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। और चेंज करने के बाद कलर का आप लोग चेंज कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। Then इसके बाद लेयर को ओपन कर लेना है एंड इसको लॉक कर देना है, ठीक है। Then lock करने के बाद आपको ये वाला आइकन पे क्लिक करके इसकी यहाँ से कॉपी क्रिएट कर लेना है और कॉपी वाले टेक्स्ट के ऊपर आपको डबल टैप कर देना है, ठीक है। और डबल टैप करने के बाद इसको यहाँ से कट कर देना है और यहाँ से आपको एवरीडे लिख देना है। अगर आप एवरीडे वीडियो को अपलोड करते हैं तो, अगर आप वीकली में एक बार करते हैं यानी कि अपलोड करते हैं तो वीकली लिख देना, ठीक है। इसके बाद कलर आइकन पर क्लिक करके इसकी कलर को चेंज कर लेना है, ठीक है। तो इसको मैं हल्का सा नीचे कर लेता हूँ। ओके, तो फाइनली यहाँ पे हमारा प्रोफेशनल YouTube banner editing करना हो गया है। I hope आपको ये वाला एडिटिंग पसंद आ गया होगा। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को भी ऑल पर क्लिक करना मत भूलना, ठीक है, ताकि इस तरह के और भी एडिटिंग वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और चैनल को सब्सक्राइब करना तो फ्री होता है, तो कर देना गाइस, ठीक है। तो गाइस अपने बैनर को फुल HD में सेव करने के लिए आपको ये वाला आइकन पर क्लिक कर देना है। Then इसके बाद यहाँ पर आपको सेव एज इमेज पर क्लिक कर देना है, ठीक है। Then यहाँ से फॉर्मेट को JPG या फिर PNG आप कुछ भी लिख देना, बट यहाँ से क्वालिटी को आपको अल्ट्रा कर देना है, ठीक है। Then इसके बाद ऊपर से आपको सेव टू गैलरी कर देना, तो बैनर हमारा फुल HD में सेव हो जाएगा, ठीक है। तो गाइस चलो फिर अगले किसी और एडिटिंग वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।